हेलो दोस्तों, आज हम आपसे बातें करने वाले हैं एक ऐसे इस्लामिक देश के बारे में जो एक टाइम पे किसी वेस्टर्न कंट्री से कम नहीं था, जहां पे औरतें वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करती थी, वेस्टर्न कपड़े पहनती थी और बीच पे जा सकती थी। लेकिन आज वहां 9 साल से ज्यादा एज की लड़की का बिना हिजाब के घर से बाहर भी निकलना मुश्किल है। हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Iran देश के बारे में, जो हिंदुस्तान का एक बहुत अच्छा दोस्त है, लेकिन एक टाइम पे हिंदुस्तान पे सबसे ज्यादा हमला भी ईरानियों ने किया था। अब हर देश में कुछ अच्छी और बुरी बातें तो होती ही हैं, तो आज हम आपसे बातें करेंगे Iran देश के कुछ अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में। अब इसमें क्या अच्छा और क्या बुरा है खुद ही डिसाइड कर लीजिए। और वीडियो आगे बढ़ाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, हम हर रोज नई वीडियो अपलोड करते हैं, तो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Iran का पूरा नाम फारस था। Iran का इतिहास 2500 साल पुराना है, जब साइरस the great ने आर्याना की स्थापना की थी, इसलिए Iran को लैंड ऑफ आर्यंस भी कहा जाता है। इस्लाम की शुरुआत Iran में 7वीं सदी में हुई थी, इसलिए Iran को शिया इस्लाम का केंद्र भी माना जाता है। जब कुछ लोगों ने इस्लाम धर्म को अपनाने से मना कर दिया तो उन्हें भयंकर यातनाएं दी गई। कुछ लोग डरकर भारत आ गए और यहीं पे बस गए, जिन्हें हम पारसी कहते हैं। 2018 की जनगणना के अनुसार Iran की जनसंख्या 8 करोड़ 20 लाख है। Iran की राजधानी तेहरान है, जो Iran का सबसे बड़ा शहर भी है। Iran की करेंसी ईरानियन रियाल है और यहाँ बोले जाने वाली भाषा पर्शियन है। Iran पूरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस उत्पादक है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि Iran की सीमाएं 10 देशों से मिलकर बनती है: Oman, Afghanistan, Iraq, Kuwait, Azerbaijan, Armenia, Turkmenistan, Turkey, UAE और पाकिस्तान। Iran की राजधानी तेहरान का मतलब है गर्म टीला। Iran की कुल जनसंख्या में से 1.5 करोड़ लोग तेहरान में ही रहते हैं। Iran में लड़की की 9 साल की उम्र के बाद उसे बिना हिजाब और बुर्के के रहना सख्त मना है और वो स्पोर्ट्स मैच भी नहीं देख सकती। Iran में कानून है, अगर वहां किसी महिला के साथ बलात्कार हो जाता है तो वहां की पुलिस बलात्कार करने वाले व्यक्ति पर दबाव डाल के उसे शादी करने पर मजबूर कर देती है, लेकिन वह कुछ समय बाद उसे तलाक दे सकता है। Iran में कानून है कि कोई भी कपल अपनी मर्जी से कुछ घंटे, कुछ हफ्ते के लिए शादी कर सकता है, जिसे यहाँ प्लेजर मैरिज का नाम दिया गया है। Iran के लोगों का सबसे पसंदीदा खेल फुटबॉल है। Iran की नेशनल फुटबॉल टीम 3 बार एशियन वर्ल्ड कप जीत चुकी है और 3 बार वर्ल्ड कप फाइनल भी खेल चुकी है। Iran में शराब पीने पर 80 कोड़े मारने की सजा का कानून है, फिर भी यहाँ लोग रिस्क लेकर शराब का आनंद लेते हैं। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि Iran में शराब पूरी तरह से बैन है, फिर भी यहाँ हर साल 8 करोड़ लीटर शराब की खपत होती है। Iran में मैरिटल रेप नाम का कोई कानून नहीं है। यहाँ की गवर्नमेंट का ऐसा मानना है कि शादी हो जाने के बाद औरत उसके पति की संपत्ति हो जाती है।
जैसा कि हमने बताया कि पहले Iran एक वेस्टर्न कंट्री से कम नहीं था, लेकिन साल 1979 में इस्लामिक क्रांति के बाद यहाँ पर इस्लामिक कानून लागू हो गया। ईरानियन फ्लैग को साल 1980 में बनाया गया था। इस फ्लैग में 3 रंग है जो कि हरा, सफेद और लाल है। हरा रंग विकास और इस्लाम का प्रतीक है, सफेद रंग ईमानदारी और शांति, और वहीं लाल रंग बहादुरी और शहादत का। सफेद पट्टी के बीच में अल्लाह शब्द लिखा हुआ है। Iran में ज्यादातर युवा शादी से पहले अपनी वर्जिनिटी खो देते हैं, जिसमें लड़कियां भी शामिल है। ऐसे में शादी के समय वर्जिनिटी वापस पाने के लिए लड़कियां सर्जरी करवाती हैं। इस सर्जरी को हाइमेनोप्लास्टी कहा जाता है। Iran में सैटेलाइट टीवी बैन है। घरों में सैटेलाइट चैनल नहीं देखे जा सकते, लेकिन स्थानीय चैनल्स देखने पर कोई पाबंदी नहीं है। Iran ने वर्ल्ड में सबसे तेज शहरी विकास दर का अनुभव किया है, जहां साल 1950 से 2002 तक 27 से 60% का उछाल पाया गया। एक अनुमान के मुताबिक साल 2030 तक Iran की 80% आबादी अर्बन यानी शहरी हो जाएगी। साल 2014 के आंकड़ों के अनुसार Iran की 40% आबादी इंटरनेट चलाती है, जो इंटरनेट यूजर्स के मामले में दुनिया भर में 24वें स्थान पर है। साल 2012 में Iran की पुलिस प्रमुख ने घोषणा की कि गूगल जासूसी करने का एक माध्यम है। यही नहीं, सरकार एक नेशनल इंटरनेट की स्थापना करना चाहता है जिसपे उनका खुद का नियंत्रण हो। Iran में जिन जोड़ों को मैरिज लाइसेंस की आवश्यकता होती है, उन्हें गर्भ निरोधक पर 1 घंटे लंबा भाषण देना होता है। Iran इराक युद्ध के दौरान अमेरिका ने आधारिक रूप से इराक की सहायता की थी, जिसमें अमेरिका ने दूसरे देशों को Iran को हथियार बेचने से मना किया। हालांकि बाद में पाया गया कि अमेरिका ने चुपके से Iran को हथियार बेचे थे। इसी वजह से Iran कॉन्ट्रा स्कैंडल की घटनाएं हुई। एक इस्लामिक संगठन ने the satanic versus के लेखक सलाम रशीद को मारने के लिए 30 लाख रुपए देने का इनाम घोषित किया था, क्योंकि इसमें पैगंबर मोहम्मद के बारे में कुछ गलत लिखा था। अगर Iran में किसी लड़की के साथ दुर्व्यवहार या उसे हरास किया जाता है तो उसका सारा दोष लड़की की मां पर मढ़ दिया जाता है, ताकि वो अपनी लड़की को संभाल कर रखे, जबकि दोषी पर कोई बात नहीं आती। पिछले कुछ वर्षों में Iran में चाइल्ड प्रोस्टिट्यूशन 635% बढ़ गया है। अकेले तेहरान में लगभग 84,000 महिलाएं और लड़कियां वेश्यावृत्ति में शामिल हैं। हजारों महिलाओं को फ्रांस, जर्मनी और यूके तक भेजा जाता है। Iran में बहुविवाह कानूनी मान्य है। यहाँ पुरुष 4 शादियां कर सकते हैं। एक बार शादी होने के बाद लड़की स्कूल नहीं जा सकती। वर्तमान में Iran में विवाह के लिए लड़की की उम्र 13 साल है, जो कि क्रांति के तहत 9 साल बाद बदला गया था। लड़के के लिए विवाह की उम्र 15 साल है, जो वोट देने के लिए भी कानूनन मान्य उम्र है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर ऐसा है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें अपने विचार बताना ना भूलें।